हाय दोस्तों, welcome back. मैं हूं अमृता। आज मैं पेश कर रही हूँ टोटल रिकॉल इसका सेकंड पार्ट जो 2012 में रिलीज हुआ था। टोटल रिकॉल जो कि 1990 में रिलीज हुआ था उसी का रिबूट है, लेकिन कहानी में कई सारे चेंजेस कर दिए गए हैं और इसका प्लॉट दिमाग घुमाने वाला है सच में। तो जब मूवी शुरू होती है तब हमें बताया जाता है कि 21वीं सदी के आखिरी में न्यूक्लियर अटैक्स के कारण धरती का बहुत ज्यादा नुकसान हो गया है। धरती पे सांस लेने जैसा माहौल नहीं है और अभी रहने लायक जगह सिर्फ दो ही है। यार ये हॉलीवुड वाले ना पूरे अर्थ को तबाह करके ही मानेंगे। इनके हर दूसरे साईफाई मूवी में ना अर्थ के साथ कुछ ना कुछ ऐसे ही हो रहा है। ओके, सो पूरे अर्थ पे अभी दो ही रहने लायक जगह है। पहली जगह है यूनाइटेड फेडरेशन ऑफ ब्रिटेन यानी UFB और दूसरी है ऑस्ट्रेलिया जिसे कॉलोनी कहा जाता है। कॉलोनी में सिर्फ गरीब और वर्कर लोग रहते थे जो हर दिन UFB यानी ब्रिटेन में काम करने के लिए जाते थे। अब इन दोनों देशों का अंतर तो काफी है। ब्रिटेन में जाने के लिए the fall नाम के एक एलिवेटर का यूज करते थे जो अर्थ के कोर से ट्रैवल करके ऑस्ट्रेलिया से ब्रिटेन में जाती थी। इस एलिवेटर को रियल लाइफ में ग्रेविटी ट्रेन बुलाते हैं और ये बस एक थेरोटिकल चीज है अभी तक। और न्यूटन से लेके कई सारे बड़े बड़े साइंटिस्ट ने इसके ऊपर अपनी रिसर्च भी की थी कि कैसे अर्थ के नीचे से एक ऐसी टनल की जाए जहाँ पे ग्रेविटी की मदद से एक बहुत बड़ा अंतर हम कवर अप कर सके। और ये कंसेप्ट कई सारे मूवीज में यूज किया है, लेकिन रियल लाइफ में ऐसा नहीं है। Now back to story. ये सारे वर्कर ऐसे ही ग्रेविटी ट्रेन से रोज कम्यूट किया करते थे। अब यहाँ पे हम मूवी के प्रोटैगनिस्ट डगलस स्कॉट को देखते हैं जो एक लड़की के साथ भाग रहा था और इनका पीछा कुछ पुलिस के लोग और रोबोट्स कर रहे थे। लेकिन थोड़ी ही देर बाद पुलिस डगलस को पकड़ लेती है और लड़की वहाँ से भाग जाती है। अब आगे कुछ हो उसके पहले ही डगलस की नींद खुल जाती है, यानी ये एक सपना था और उसे यही सपना हर रोज आता था और सपने में दिखाया गया है वो एक सीक्रेट एजेंट है। अब डगलस की वाइफ रहती है लोरी, उसके साथ वो कॉलोनी में रहता था, लेकिन सपने में आने वाली लड़की कोई और थी। लोरी वहाँ पे पुलिस का काम करती थी और डगलस UFB में रोबोट्स बनाया करता था और हर रोज वो अपने दोस्त हैरी के साथ उसी एलिवेटर में बैठ के UFO जाया करता था। अब एक दिन अपने सफर के दौरान उसे रिकॉल नाम की कंपनी का एड दिखाई देता है। सो रिकॉल ये कंपनी लोगों को मन चाहे वेकेशन की यादें यानी मेमोरी इम्प्लांट उनके दिमाग में डाला करती थी। यानी अगर आपको चांद पे वेकेशन मनाना है तो ये सारी यादें, पूरा रियल एक्सपीरियंस वो आपके दिमाग में मेमोरी इम्प्लांट करेगी और आपको ऐसा ही लगेगा कि आप सच में चांद पे जाके आए हो। यहाँ पे जैसे मैंने पहले पार्ट में बताया, आपके सबकॉन्शियस माइंड को कुछ भी पता नहीं चलेगा कि ये झूठ है, उसे ये सच ही लगेगा। और सबसे मजेदार बात ये है कि आपके इस सपने में या वेकेशन में आप जो चाहे वो बन सकते हो। सीक्रेट एजेंट, एलियन, टूरिस्ट, कुछ भी बन के आप वो चीज एंजॉय कर सकते हो ताकि आपकी ट्रिप और भी रोमांचक बने। इसके बारे में वो अपने दोस्त हेनरी से कहता है तो हेनरी साफ साफ मना कर देता है कि वो लोग अपने दिमाग के साथ खिलवाड़ करते हैं, मत जाना।
अब यहाँ फैक्ट्री में जब वो काम कर ही रहा था तब उसका कोवर्कर उसे खुद से रिकॉल के बारे में बताता है और एक कार्ड उसे थमाता है। वो कहता है कि मैं 3 बार जाके आया हूँ और अलग अलग जगह की मेमोरी मैंने अपने दिमाग में डाली है, पूरा रियल एक्सपीरियंस रहता है। इसी दरमियान हम टीवी न्यूज पे देखते हैं कुछ रिबेलियंस ने पूरे शहर में अफरा तफरी मचा दी थी इस कंपनी के अगेंस्ट। अब ऑफिस के बाद भी उसके दिमाग से रिकॉल वाली बात जा नहीं रही थी, इसीलिए वो सीधा रिकॉल के ऑफिस आता है जहाँ पे वो मैकलेन से मिलता है। वो उसे बताता है कि अपनी फैंटेसी पूरी करने के लिए वो किसी भी कैरेक्टर का रूप ले सकता है, प्ले बॉय, रिच इंसान, एक सीक्रेट एजेंट, एलियन, रोबोट। तो कॉड फाइनली सीक्रेट एजेंट का कैरेक्टर खुद के लिए चूज करता है। अब प्रोसीजर शुरू करने से पहले ये लोग उसके हाथ पे एक स्टैंप मारते हैं और उसके बाद उस वेकेशन या उस सपने का वो इंजेक्शन देने ही वाले होते हैं, लेकिन अचानक से मशीन में खराबी आने लगती है और समहाउ मैकलेन को पता चल जाता है कि ये कॉड रियल लाइफ में भी एक सीक्रेट एजेंट है। लेकिन आगे कुछ पता चले तभी वहाँ पे अचानक से पुलिस आती है और अंधाधुंध फायरिंग करने लगती है, जिसमें सारे लोग मारे जाते हैं और कॉड को भी वो लोग अरेस्ट करते हैं। लेकिन कॉड जैसे कि रियल लाइफ में एक सीक्रेट एजेंट था, वो सब पे भारी पड़ता है और सबको मार गिराता है। और वहां से फिर बचते हुए वो अपने घर पहुंचता है, जहाँ पे वो अपनी वाइफ लोरी को सारी चीजें बताता है। लेकिन लोरी पहले तो यकीन नहीं करती कि सच में उसने ऐसी कोई रिकॉल में जाने की हरकत की है, लेकिन वो जब उसे सच्चाई बताता है तब वो उल्टा उसी को मारने लगती है। लेकिन कॉड उसके ऊपर भारी पड़ता है और उसे गन पॉइंट पे पकड़ता है और तभी लोरी उसे कहती है कि वो दरअसल यूएफबी की एक सीक्रेट एजेंट है और पिछले 6 हफ्तों से उसे ये असाइनमेंट दी गई थी और उस पर वो नजर रख रही थी। उन लोगों की शादी को कोई 7 साल नहीं हुए हैं। उसके दिमाग में मेमोरी इम्प्लांट्स डाल दी गई है ये पूरी शादी की, और उसके हरकतों पे ध्यान रखने के लिए ही ये उसके साथ आके एज अ वाइफ की तरह रह रही है। ये सारी चीजें उसकी एक मेमोरी इम्प्लांट है। अब ये सुनने के बाद वो लोरी को मार के वहां से भाग जाता है। तभी अचानक से उसके हाथ का एक डिवाइस ब्लिंक करने लगता है और उसे वहां पे एक वीडियो कॉल आता है जो कि उसके कलीग का था। उसका कलीग उसे एक सेफ डिपॉजिट का एड्रेस देता है एंड कहता है कि तुमने ही मुझे कुछ दिन पहले ये एड्रेस तुम्हें देने के लिए कहा था। अब वहां से वो बचते बचाते हुए उस सेफ डिपॉजिट के यहाँ पे पहुंचता है। तो दूसरी जगह पे हमें पता चलता है लोरी चांसलर कोहिगन के लिए काम करती थी। कोहिगन ये यूएफबी का हेड होता है। अब वो क्वेड के पीछे क्यों पड़ा है हमें जल्द ही पता चलेगा। अब यहाँ पे क्वेड उस लोकेशन पे पहुंचता है जहाँ पे उसे सेफ डिपॉजिट में एक ब्रीफकेस मिलती है। ब्रीफकेस के अंदर उसने खुद ने ही रिकॉर्ड किया हुआ उसे एक वीडियो कॉल मिलता है जिसमें वो बताता है कि उसकी पूरी मेमोरी वाइप आउट की गई है और गवर्नमेंट उसके खिलाफ है। उसे बचने के लिए एक घर का एड्रेस दिया था जो कि यूएफबी में था। इसके अलावा बैग में कुछ पैसे, कुछ सामान और पासपोर्ट भी रहता है। अब पुलिस से बचते हुए उसे यूएफबी जाना था, इसीलिए वो एक औरत का पहराव लेके वहां से जाता है। लेकिन बीच रास्ते में ही उसके कॉस्ट्यूम में खराबी आ जाती है और पुलिस समझ जाती है कि यही कॉड है और उसके पीछे लग जाती है। लेकिन तभी वहाँ पे मेलिना आती है और उसकी जान बचाती है। दोस्तों मेलिना ये वही लड़की है जो अक्सर इसके सपने में आती थी। अब ये लोग सेफली उस घर पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे घर की तलाशी लेते वक्त उसे एक और वीडियो मिलता है जो कि वो उसके खुद का ही रिकॉर्डेड था। और यहाँ पे हमें मूवी का फर्स्ट पार्ट पता चलता है। कार्ल हाउजर है और वो एक हाई स्किल्ड सीक्रेट एजेंट था जो कि खुद चांसलर कोहेगन के लिए ही काम करता था। हाउजर का मिशन था जो भी रिबेलियन है पूरे शहर में हंगामा मचा रहे उनके सरदार मेथियास को पकड़ के उसे मारना। लेकिन मिशन के दौरान ही हाउजर को पता चलता है कि दरअसल यहाँ पे गलत आदमी चांसलर कोहेगन है और ये सारे रिबेलियन जो है वो एक्चुअली में अच्छा काम कर रहे हैं। इसी दरमियान उसकी मुलाकात मेलिना से होती है जो कि उसे आके समझाती है कि रिबेलियंस एक्चुअली एक अच्छे कॉज के लिए काम कर रहे हैं और कोहेगन बस अपने मतलब के लिए ही इन रिबेलियंस को मारना चाहता है। और सिटी में जितने भी अटैक हुए हैं वो सारे कोहेगन ने ही किए हैं और सारा नाम रिबेलियंस के ऊपर डाल दिया है ताकि वो रोबोट्स की एक आर्मी बना के कॉलोनी पे हमला करके उनकी सारी जमीन हथिया ले। अब ये सच्चाई जानने के बाद क्वाड खुद रिबेलियंस के साइड पे हो गया और कोहेगन के अगेंस्ट लड़ने लगा। इसीलिए कोहेगन के आदमी उसे पकड़ते हैं। सीक्रेट एजेंट की जो उसकी इमेज रहती है वो पूरी उसके यादें वाइप आउट करते हैं और क्वाड नाम के एक कंस्ट्रक्शन वर्कर की यादें उसके दिमाग में डाली जाती है। लेकिन आगे उसे वीडियो मैसेज से पता चलता है कि उन रोबोट्स की आर्मी को खत्म करने का एक कोड है जो कि अभी भी उसके दिमाग में है और वो कोड तभी उसे पता चलेगा जब वो रिबेलियन का जो लीडर है मेथियास उससे मिलेगा। अब इस वीडियो के बाद उसे ये भी पता चलता है कि मेलिना दरअसल उसकी गर्लफ्रेंड है और दोनों के भी हाथ में एक गोली लगने का निशान है, यानी जो सपना उसे बार बार आ रहा था वो घटना ऑलरेडी इनके साथ हो चुकी थी। लेकिन उसी दौरान वहाँ पे हेनरी आ जाता है एंड वो उसे कहता है कि तुम अभी भी रिकॉल के सपने में हो, ये सब कुछ तुम्हारा सपना है, तुमने सीक्रेट एजेंट का कैरेक्टर चूज किया था, ये उसी के तहत तुम्हारा मिशन है, लेकिन अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स के कारण तुम अपने सपने में ही कैद हो चुके हो और इस सपने से बाहर आने का बस एक ही रास्ता है कि तुम मेलिना को मार डालो। आगे वो ये भी कहता है कि तुम्हारी पत्नी बाहर तुम्हारा वेट कर रही है और सच में बाहर लोरी खड़ी होती है। अब वो मेलिना को मारने ही जाता है, लेकिन मेलिना के आंसू देख के उसे रियलाइज होता है कि ये कोई सपना नहीं है, ये हकीकत है और ये सब लोग मिलके उसे पागल बना रहे हैं और सब लोग कोहेगन के लिए काम कर रहे हैं। फिर वो हेनरी को ही मार के मेलिना के साथ वहां से भाग जाता है। पुलिस उसका काफी पीछा करते हैं, लेकिन वो एक ट्रेन पकड़ के मेलिना के साथ भाग जाता है। वो सीधा रिबेलियन का जो मेन हेडक्वार्टर था वहाँ पे मेलिना उसे लेके आती है। वहाँ के पता चलता है मेलिना इन रिबेलियन का जो लीडर रहता है मेथियास उसी की बेटी है। और फाइनली वो मेथियास से मिलता है जो उसकी रियल मेमोरी और वो कोड लाने में उसकी मदद करता है। उसके पास भी बिल्कुल वैसी ही मशीन रहती है जैसे रिकॉल ऑफिस में थी। इसकी प्रोसीजर शुरू करते हैं ताकि इसकी रियल मेमोरी वापस आ सके और वो कोड भी रिट्रीव कर सके। लेकिन तभी वहाँ पे प्रोसीजर के बाद इन्हें पता चलता है कोड वाली बात पूरी झूठी थी जो कि खुद कोहेगन ने ही उसकी मेमोरी में डाली थी ताकि वो कोड रिट्रीव करने के चक्कर में मेथियास के मेन अड्डे तक पहुंच सके। दरअसल यहाँ पे मेथियास काफी सीक्रेट जगह पे रहता था। ये जगह ऐसी थी जहाँ पे कोई भी इंसान रहता नहीं था या फिर वहाँ पे जाते भी नहीं थे कोई, और उसका ये सीक्रेट लोकेशन किसी को भी पता नहीं था। लेकिन अब क्वाड की मदद से कोहेगन को उसके इस अड्डे का पता चल गया था और तब तक वहाँ पे कोहेगन और उसके आदमी रोबोट्स वहाँ पे आ जाते हैं और सारे लोगों को मारते हैं। क्वाड और मेलिना को भी अरेस्ट करते हैं। अब यहाँ पे कोहेगन एक बहुत बड़ा प्लॉट रिवील करता है मूवी में जितनी भी अभी घटनाएं हुई थी वो दरअसल हाउजर का ही प्लान रहता है, यानी कि मेलिना से प्यार करना, अपनी याददाश्त को अल्टर करके कॉड नाम के कंस्ट्रक्शन वर्कर की याददाश्त डालना और एक सीक्रेट कोड है जिसके लिए उसे मिथियास से मिलना पड़ेगा। ये सारा जो प्लान रहता है वो खुद हाउजर का ही रहता है। और जब वो सीक्रेट एजेंट था तब वो खुद ये प्लान लेके कोहेगन के पास आया था। ये बात सुन के मेलिना भी काफी उसके ऊपर गुस्सा हो जाती है और इस बात से खुद कॉड भी हैरान हो जाता है। लेकिन पहले कैसा भी था, लेकिन अभी उसके दिमाग में कॉड की पर्सनालिटी थी, एक अच्छा इंसान वो बन गया था और इसीलिए इस बात से वो मानने के लिए इनकार कर देता है। तो कॉड उसे वापस इंजेक्शन लगा के कॉड की सारी मेमोरी भुला के उसकी जो ओरिजिनल लॉयल उसका जो एजेंट था हाउसर, उसकी मेमोरी लाने का प्लान बनाता है। लेकिन इसी बीच में कॉड का दोस्त हेमंत वहाँ पे आके कॉड की मदद करता है और उसे छुड़वाता है। तो दूसरी जगह पे कोहेगन अपने आर्मी रोबोट्स पुलिस के साथ एलिवेटर से कॉलोनी जाने के लिए निकलता है ताकि उस जगह पे वो हमला कर सके। लेकिन सही वक्त पे कॉड वहाँ पे आ जाता है और एलिवेटर के हर एक हिस्से में टाइम बॉम्ब लगा देता है। मरीना को ढूंढते हुए वो उस कंपार्टमेंट में पहुंच जाता है जहाँ पे उसे रखा था। वहाँ के सारे पुलिस को वो मारता है और मेलिना को बचाता है। लेकिन आगे कोहेगन और उसके आदमी कॉड को पकड़ लेते हैं और मेलिना मौका देख के वहाँ से भाग जाती है। लेकिन तब तक ये पूरा एलिवेटर कॉलोनी तक पहुँच गया था और कोहेगन के लोग अभी कॉलोनी को तबाह करने वाले थे और सारे रोबोट्स को पूरे शहर को तबाह करने के ऑर्डर्स दिए जाते हैं। तो दूसरी जगह पे कोहेगन और कॉड के बीच में काफी हाथापाई होती है जिसमें कोहेगन कॉड के ऊपर काफी भारी पड़ने लगता है। वो उसे मारने ही वाला था, लेकिन तभी उस एलिवेटर में लगे हुए सारे बॉम्ब का बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है जिसके कारण कोहेगन का ध्यान उस ब्लास्ट पे जाता है और कॉड मौका देख के कोहेगन को जान से मार देता है। वो एलिवेटर नीचे गिरने लग जाता है, कॉड भी नीचे गिर जाता है और वो बेहोश हो जाता है। थोड़ी देर के बाद उसकी आंख एक एम्बुलेंस में खुलती है जहाँ पे उसे मेलिना दिखाई देती है। वो गन का निशान नहीं था जिससे वो समझ जाता है ये कोई और नहीं बल्कि लॉरी है और वहीं पे वो लॉरी को मार देता है। थोड़ी देर के बाद न्यूज के थ्रू उसे पता चल जाता है कि कोहेगन और उसके सारे साथी मारे गए हैं। सारे शहर के लोग खुश थे। वो ओरिजिनल मेलिना से मिलता है और दोनों भी एक दूसरे को हग करते हैं। तभी वहाँ पे वो एक रिकॉल की एड देखता है और अपने हाथ का वो टैटू ढूंढने लगता है तो वहाँ पे कोई भी टैटू नहीं था। और ये मूवी एक क्वेश्चन मार्क के साथ खत्म हो जाती है कि मूवी में अभी भी जो भी कुछ हुआ, क्या वो सच में एक उसके रियल लाइफ का इंसिडेंट था या वो अभी भी रिकॉल के ऑफिस में एक सीक्रेट एजेंट का रोल प्ले कर रहा है और ये सब कुछ उसका एक सपना है। तो चलिए इन दोनों थ्योरीज पे हम नजर डालते हैं। अब दोस्तों अगर आप यहाँ तक बने हो तो आपको पता चल गया होगा कि इस मूवी के दो एंड निकलते हैं। एक सबसे पहला कि कौन अभी भी सपने में है, वो अपने सपने में सीक्रेट एजेंट का रोल प्ले कर रहा है और उसे एक जो मिशन दिया गया है वो उस पर काम कर रहा है, क्योंकि इस सपने में ऐसा कोई भी वैलिड रीजन नहीं दिया है कि कोहेगन कॉलोनी के लोगों के पीछे या फिर उस जगह के पीछे क्यों पड़ा था। जैसे पार्ट 1 में बताया गया था कि मार्स पे कोहेगन को अपनी एक ओनरशिप चाहिए थी क्योंकि मार्स पे एक ऐसा धातु मिल रहा था जो काफी ज्यादा मात्रा में एनर्जी प्रोवाइड करता था।
और इसीलिए ओनरशिप अपने पास रखने के लिए कोहेगन ये सब प्लान कर रहा था। ये कहानी थी पार्ट 1 की, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्टली कोहेगन कॉलोनी के लोगों के पीछे क्यों पड़ा था इसका कोई कारण नहीं दिया था। और कॉर्ड का मिशन काफी इजीली सक्सेसफुल होता है, सो इसीलिए ये लगता है कि शायद वो अभी भी सपने में है और ये पूरा उसका मिशन है। अब अगर सेकेंड एंडिंग की बात करें कि ये सब कुछ रियल चल रहा था तो उसकी भी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि रिकॉल में जाने से पहले ही उसे मेलिना नाम के लड़की के सपने आते थे, जिसके बारे में मेलिना उसे बाद में खुद बताती है कि दोनों ने भी चेस करने के टाइम पे हाथ पे एक गोली खाई थी, इसीलिए वो निशान पड़ा है और उसे हर रोज एक ही सपना आता था। ये यही कंफर्म करता है कि ये रियल लाइफ के इंसिडेंट थे। इसके अलावा उसकी पत्नी एक सीक्रेट एजेंट होना या फिर उसका खुद का दोस्त एक सीक्रेट एजेंट और पुलिस निकलना, ये सारी बातें यही दर्शाते हैं कि एक्चुअल रियल लाइफ में वो एक एजेंट था और उसकी मेमोरी वाइप आउट करके कॉर्ड की मेमोरी उसे दी गई थी और ये सारे लोग उसके ऊपर नजर रखे थे। अब दोस्तों डायरेक्टर ने जानबूझ के कई सारी बातें क्लियर नहीं की है और इस मूवी का एंडिंग ओपन एंडेड रखा है ताकि व्यूअर्स अपने ओपिनियन के अकॉर्डिंग एंडिंग ले ले कि वो सपने में है या रियल लाइफ में उसके साथ हो रहा है। अगर मैं सोचूं तो ये सब कुछ उसके साथ रियल में हो रहा है, क्योंकि टोटल रिकॉल पार्ट 1 में भी उसके साथ सब कुछ रियल में हुआ था। आपको कौन सी वाली एंडिंग लेनी है, फर्स्ट वाली जहाँ पे उसके साथ सब कुछ रियल में हो रहा था या सेकंड वाली जहाँ पे वो अभी भी रिकॉल के ऑफिस में बैठा हुआ है और ये सब कुछ एक सपना है? मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक कीजिए। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।